तो दोस्तों ये है नई T V S one sixty R T R four V. इसमें आपको फोर वॉल्व मिलते हैं और इसमें आपको दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं, एक फ्यूल इंजेक्टेड मिलता है और दूसरा वाला आपको मिलता है कार्बोरेटर। तो आइए आपको मैं इंजन यहाँ से दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इंजन जो है ये कार्बोरेटर इंजन है, इसमें आपको फ्यूल इंजेक्टेड इंजन भी मिलेगा।
ये किक के साथ आपको मिलती है यहाँ पे। और इंजन की अगर बात करूँ तो इसमें आपको एक सौ उनसठ सीसी का इंजन मिलता है, जिसमें आपको फ्यूल इंजेक्टेड में fifteen point sixteen point eight P S at eight thousand R P M का पावर मिलता है। और इसका टॉर्क की अगर बात करूँ तो मैं इसमें आपको मिलता है fourteen point eight newton metre का torque at six thousand five hundred R P M पे। और ये गाड़ी आप देख सकते हैं, ये है कार्बोरेटर मॉडल, यहाँ कार्बोरेटर आप देख सकते हैं यहाँ पे। और जो फ्यूल इंजेक्टेड वर्जन रहेगा उसमें आपको sixteen point eight P S का पावर मिलेगा और कार्बोरेटर में sixteen point five P S का पावर मिलेगा एट थाउजेंड आर पी एम पे। और ये फोर वॉल का इंजन है और आपको किक के साथ इलेक्ट्रिक स्टार्ट मिलता है यहाँ पे। ये सस्पेंशन है, मोनोशॉक सस्पेंशन, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है रेड कलर में दिया हुआ और आजकल गाड़ियों में यही आ रहा है सीट के नीचे। और सामने का सस्पेंशन है, ये टेलीस्कोपिक सस्पेंशन है, जिसमें आपको सैंतीस एम एम का आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है। ये यहाँ पे प्रोटेक्टर्स है, फॉर प्रोटेक्टर्स आप देख सकते हैं यहाँ पे।
हेडलाइट में आपको दो L E D positioning lamp मिलते हैं और बारह पैंतीस पैंतीस वाट का बल्ब आपको हेलोजन बल्ब इसमें मिलता है।
ये सामने का टायर आपको दिखा देते हैं, ये है नाइन्टी बाई नाइन्टी का और ये है टीवीएस रेमोरा का टायर है शायद। हाँ, टीवीएस रेमोरा का टायर है ये। हाँ, और ये ट्यूबलेस टायर मिलता है अपने को। और ये स्ट्राइप्स कुछ दिए हैं यहाँ पे, रेसिंग का, टीवीएस रेसिंग का कुछ रेडियम जैसा कुछ लगाया है इन्होंने। नाइन्टी बाई नाइन्टी, सत्रह इंच का है ट्यूबलेस टायर। और पीछे का टायर आपको दिखा देते हैं, अभी पीछे का टायर है वन थर्टी बाई सेवेंटी का रहेगा, वन थर्टी बाई सेवेंटी का टायर है। ये भी टीवीएस का ट्यूबलेस टायर है सत्रह इंच का। आपको आपको सामने का ब्रेक दिखा देता हूँ। ये सामने का ब्रेक है और आपको ये गाड़ी में आ, सामने का डिस्क भी मिलेगा और पीछे का डिस्क भी मिलेगा। इसमें आपको दो वेरिएंट मिलते हैं, एक सामने के डिस्क के साथ और एक आ, दोनों ब्रेक में डिस्क ब्रेक के साथ। ये सामने का जो डिस्क ब्रेक है उसका साइज है two seventy M M petal disc brake है ये। और पीछे का जो डिस्क ब्रेक आपको दिखा देता हूँ मैं, ये पीछे का डिस्क ब्रेक है जिसका size two hundred M M petal disc है। और इसमें एक ड्रम ब्रेक भी मिलता है पीछे वाले में, दूसरे वेरिएंट में वो ड्रम ब्रेक आपको मिलेगा one hundred thirty M M का ड्रम ब्रेक। और इसमें फ्लूइड, जो ब्रेक फ्लूइड आपको दिखता है यहाँ पे, ये ब्रेक फ्लूइड आपको डॉट थ्री और डॉट फोर का इसमें आप यूज़ कर सकते हैं। और गाड़ी की हाइट है around one thousand fifty M M का है, length two thousand fifty M M, width seven ninety M M का है और wheel base around one thousand three hundred fifty seven M M का है। और इसकी सीट हाइट की बात करूँ तो एट हंड्रेड एम एम का सीट हाइट आपको मिलता है यहाँ पे।
अगर आपकी हाइट कम भी है तो भी आप ये गाड़ी को आराम से चला सकते हैं, क्योंकि इसकी सीट हाइट उतनी ऊंची नहीं है।
और ये जो फ्यूल टैंक आपको दिख रहा है ये फ्यूल टैंक है बारह लीटर का। और रिजर्व का अभी तक कुछ कंपनी वालों ने क्लेम नहीं किया भैया। रिजर्व कितना रहता है इसमें आइडिया कुछ वन पॉइंट टू रहेगा कुछ कंपनी। हाँ, और माइलेज कितना बता रही है कंपनी इसका? सिक्सटी में तो फोर्टी फाइव टू फिफ्टी आराम से आ जाएगा ना, क्योंकि गाड़ी का पिकअप बहुत अच्छा है। और जब मैं मतलब चला रहे थे अपन, पिकअप बहुत अच्छा दिख रहा था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हाइपर एज का एक काउल दिया गया है और ये रेसिंग आप तो R R T R two hundred में आपको देखने को मिलता है ये वाला भी। और जैसे आपको बताइए किक स्टार्ट मिलता है। और सबसे अच्छी बात इसका साउंड, ये ड्यूल आउटलेट मफलर है जो आपको R T R two hundred में देखने को मिलता है। इसमें आवाज़ काफ़ी अच्छी आती है। स्टार्ट करके बता देते हैं आपको एक बार। और आपको इंजन हीटिंग के लिए जो कूलिंग बनाए रखने के लिए आपको यहाँ देख सकते हैं रेडिएटर आपको यहाँ पे मिल रहा है। और ये रेडिएटर ये ऑयल कूलिंग का है जो आपको पल्सर टू ट्वेंटी में मिलता है, R T R two hundred में आपको मिलता है। तो ये है इंजन कूलिंग के लिए ये रेडिएटर। अब आपको थोड़ा सीट भी दिखा देते हैं यहाँ पे। अरे शाबाश, ये अच्छा दिया। ये यहाँ से सीट खुल जाती है और सीट के अंदर का शाबाश। अब यहाँ पे ये फिल्टर है ना, एयर फिल्टर है ना, यहाँ पे कुछ कपड़ा वपड़ा मत रखिए नहीं तो आपका एयर फिल्टर ब्लॉक हो जाएगा। और यहाँ पे अपना जो टूल किट वगैरह रख सकते हैं, राइट। और ये बहुत ईजी है ये निकालने में, आप देख सकते हैं पूरा सीट मेरे हाथ में आ गया है, लगाना ही बहुत ईजी है। एक हाथ में मेरे को मोबाइल है इसलिए मैं लगा नहीं पा रहा हूँ, भैया आप लगा दीजिए ना। और ये आपका की पीछे का भी आप देख सकते हैं ये बंद हो गया है, यहाँ पे की लगा सकते हैं आप, आप की लगाइए, घुमा दीजिए इसको बस। गाड़ी का हॉर्न भी आपको सुना देते हैं।
अब इसका मीटर देख लीजिए।
ये आर पी एम मिलेगा, स्पीड का मिलेगा और जो किलोमीटर की रीडिंग वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, पेट्रोल का डिटेल मिल जाएगा और हाई टॉप स्पीड आपने कितना अचीव किया है इसके अंदर वो भी देखने को मिल जाएगा। तो बयासी हमने टॉप स्पीड अचीव किया है गाड़ी का अभी तक। गाड़ी एकदम नहीं है तो ज़्यादा स्पीड इसको लेके जा नहीं सकते अपन। यहाँ पे आपको टाइम देखने को मिल सकता है, मिल जाएगा। और इसमें गियर इंडिकेटर नहीं रहेगा ना, गियर इंडिकेटर नहीं है ना, तो ये है इसका मीटर। और यहाँ पे न्यूट्रल आपको देखने को मिल जाएगा। ये रहेगा अपना इंडिकेटर्स का। और ये यहाँ पे फ्यूल का और ये लेफ्ट, और ये है engine kill switch, Kill switch ना ये अच्छा है।
Killing switch.
इसमें हजार्ड लाइट्स का स्विच तो नहीं दिया ना? अच्छा अच्छा। दोस्तों अगर आपको और कुछ डिटेल चाहिए बाइक के बारे में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये गाड़ी खरीदनी है और आप हैदराबाद से है तो ये बाइक आप Diamond टीवीएस में अवेलेबल है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। और उनका कॉन्टैक्ट नंबर एंड एड्रेस मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहाँ से कॉन्टैक्ट डिटेल लेके उनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और अगर मैं प्राइस की बात करूँ ये गाड़ी की तो आपको ninety four thousand on road पड़ेगी, around ninety four to ninety five thousand तक। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपने वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक बटन दबाना मत भूलिए, और आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में जो घंटी का बटन है उसको दबाइए।